Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ सिख बॉय जूड़ा की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। अगर आप एक सिख फैमिली को बिलोंग करते हैं, आपके बेटे के बाल बहुत ज़्यादा लंबे हैं, तो आज की वीडियो में मैं बताऊंगी कि बिना किसी रबड़ के या फिर बिना परांदी के आप कैसे लंबे बालों का जूड़ा कर सकते हैं बहुत आसान तरीके से। इससे क्या है ना कि बाल अच्छी तरह से कवर भी रहेंगे, बिल्कुल भी अगर आप पटका भी वेयर कर रहे हैं तो बाल बिल्कुल भी बाहर नहीं आएंगे और ना ही आपको कोई रबड़ का यूज़ करने की ज़रूरत है, ना ही आपको परांदा या पर, परांदे का यूज़ करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो जशन, जशन के मैं जूड़ा कर रही हूँ। आप सबको पता है कि जशन के बाल बहुत ज़्यादा लंबे हैं। जशन को मैंने ऑयलिंग अच्छी तरह से की हुई है। सबसे पहले तो हमें ऑयलिंग अच्छी तरह से बालों पर करनी चाहिए। अगर ऑयलिंग अच्छी तरह से की होगी तभी हम एक अच्छा जूड़ा बना सकते हैं। तो देखिए, इस तरह से मैं ब्रेड बना रही हूँ। कोई भी रबड़ का मैंने यूज़ नहीं किया। अगर आप रबड़ डालेंगे ना तो पटके की लुक इतनी अच्छी नहीं आती है, इसीलिए मैंने सिंपल ब्रेड बनानी स्टार्ट की है। इसी तरह से आपको ब्रेड बनानी है। ऑयलिंग अप, अपने बेटे के बालों पर ज़रूर करें। ड्राई हेयर में कभी भी जूड़ा मत कीजिए। इस तरह से ब्रेड बनाने से एक तो बालों की जो लेंथ है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ होगी, बाल बहुत ज़्यादा लंबे होंगे, हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होगी। लास्ट में जब ब्रेड ख़त्म हो जाती है तब भी आपको कोई भी रबड़ का यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही आपको परांदा यूज़ करने की ज़रूरत है। सिंपल आपको इसी तरह से ब्रेड बनानी है। इससे क्या है कि जूड़ा भी आपका बहुत अच्छा होगा और जो पटका वेयर करेंगे ना उसकी लुक इतनी ज़्यादा अच्छी आएगी। अगर हम रबड़ डाल लेते हैं या फिर रबड़ बैंड का यूज़ करें ब्लैक वाले या फिर परांदे का यूज़ करें तो पटके की लुक इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं आती है। जिन बच्चों के बाल छोटे हैं उन्हें परांदा वेयर करना पड़ता है। होप गाइज़ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलूंगी मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.